असलाम लेकुम मैं हूँ यासर जावेद और वल्कम टू अनदर व्लॉग ऑफ मार्कोट क्वेस्ट दोस्तों आज हम करने जा रहे हैं अन्य बाइक की पहली दफा और गैस वाट किस ने नई ले बाइक ले ली शर्यार भाई स्वालेकुम बहुत बहुत मुबारिक हो आपने लई भाइक ले ली फोड़ा बाइक के बारे में बता इससे पहले कि हम इसकी प्रोसेस शुरू करें तो या माँ की YBZ DX है तो चीक है वाइने लेनी थी लेकिन ऐसा हुआ कि तीन साड़े तीन महीने तक जो है न वह हमें बुकिंग पे टेलाते रहे हमने चोड़े तो शेयर वह यह बाइक आपने लीक हूँ है असल मैं आप यह भी तोड़ा सा बता दें कि लीक हूँ है आपने बाइक आपके जैसे की वाइबी जी यामाह की मैं बेसिकली करता रहता हूँ अपनी गाड़ियों वगारे की आटो मोटिव जो है सेरमिक कोटिंग पॉलिशिंग वगारा आज मेरा भी जो है ना फर्स टाइम एक्सपिरियंस करना जा रहे हैं बाइक की सेरमिक कोटिंग तो प्रोसेस स्टार्ट करते हैं तजरुबे के लिए इनको हमारी बाइक मिलिए वो भी नई पनी भी नियडा ही अमने इस किया तो यह है जी बाइक की कंडिशन बिफोर सरमिक कोटिंग और के बाद जो आप देखेंगे वो फुली क्योंकि बाइक नई है बिलकुल तो इतना ज्यादा फरकाने नही इसके प्रोटेक्शन आजएगी मैधान में ले आए बाइक को लिए नई बाइक को भी धुक्त लगाना परड़ए क्या होगया है क्या मुस्मिक बता गई है पैट्रॉल पटा कितना महिंगा होगा है घाड़ी से बाइक है और बाइक से धक्के पर आगए मैं बता दूँ के सेरमिक कोटिंग के लिए आपको क्या क्या प्रोड़क्स की दरूरत है क्या क्या लगेगा और क्या क्या उसके प्रोसीजर है मैं अल्ला को शुकर है यह खुद अपनी गाड़ियों के लिए काफी दफा कर चुका हूं तो इसका मेरे पास अच्छा खासा तजरूरबा है और रिजल्ट भी गैरंटीड है शर्यार भी परिशान नहीं हुएगा आपकी बाइक बिल्कुल जबरदस्ट चमक जाएगी मिसाल को तोर पे अगर आपकी बाइक थोड़ी सी पुरानी है तो उस पे आपको रबिंग और पॉलिश वगरा करनी पड़ेगी उसके अलावा अगर ब्रैंड न्यू बाइक है तो कोई भी आप सेरमिक कोटिंग ले ले और वो इसके उपर अपलाय करते हैं इस तरह से करते हैं वो मैं आपको आगे बताता हूँ इस वक्त मैं आपको बता दूँ के हम प्रॉड़क्ट कॉन सा यूज करने जा रहे हैं यह है जी मिस्टर फिक्स नाइच और तो सेरमिक कोटिंग है और यह एकनॉमिक प्रॉड़क्ट है इतना एक्सपेंसिव नहीं है रीजनिवल है और बेसिकली यह गाड़ी के लिए इसकी जो कॉन्टिटी है वह गाड़ी के लिए होती है तो बाइक इससे कोई मेरे खाल से चार प कुछ यह फेपर्स आते हैं और बाद में जो असल जो प्रॉड़क्ट है वह है इसका सिलूशन सबसे पहला काम हमने क्या करना है गो के बाइक इनकी ब्रैंड न्यू है लेकिन उससे पहले इसको हमने बिल्कुल डस्फ्री करता है इसको अब हम करेंगे अच्छे तरीके से वाश उसके बाद यह जो प्रॉड़क्ट है सरमिक कोटिंग का वह इसके उपर अपलाए करेंगे अब बाइक कर वाला पार्ट है ना जैसे यह टैंक है और यह इसके साइट कवर्स है यह वाला पार्ट है और मदगार्ड है यह जो पैंट आना काड़ी का यह प्र्टेक्शन वह देगा यह जो क्रूम वाली जगह है यह सीट हाय नीचे जो मेटल वाली जगह है यह वहाँ पे जह ना बसक्ली इसको नहीं करते replen wheat कर बिद हो लेकिन एन यह भी काड़ी करना आप्ने है अबने तो आपने समय के ग्र् तो बाइक अब चमकेगी जब मालिक का हाथ लगेगा ना असल तो आप चमकेगी वाइक अच्छे तरीके से ड्राइब और फिर आजाने आपने सरमेक कोटिंग के अपर तो यह लास्ट के फ्यू स्टेप्स हैं जो हम करने जा रहे हैं बिफूर हम स्टार्ट करें अपना सेरमेक कोटिंग का सारव अपरौसड़ूज क्या निकाली है यार जबरदस कर दिया मैं तो कह रहोँ जबरधत कर दिया मैं तो पुटिंग की ज़रूद तो नहीं है नहीं है चले है चले जी शुरू कर रहे हैं हम अपना फाइनल प्रोसेस सेरमेक कोटिंग का तो ये तब्बा कोला और वह गया हम पकड़ना है एक टिशू हमारा कि गिर चुका है तो और पानी में जाके बिल्कुल बरावर हो गजिया तो इसको बड़ी है इतियात से आपने पगड़ने इसको आपने रखना है इसके बीच में और यह जो ब्लू वाली साइड आ यह नीचे और इसके उपर आपने इसको प आपने दालके यह तो उपर और नीचे वाली मुवमेंट से पूरे पीस के उपर करने और जब आपको लगे कि आपके जो पीस है वो मुकमल हो गया है तो आप दूसरे हिस्से के उपर करने मतलब यह जब मैं आपको करके दिखाओंगा तो शायद आपको असानी होजा सबागते है तो जी शुरू करते है तो टैंक से शुरू करने आप एंडाउन मुवमेंट है और बाइक क्योंके बिल्कुल क्लीन बाइक है इतना इसके उपर प्रॉमिनन नहीं हो रहा है मंड के लगा देते हैं क्योंके यह अब दिख रहा है यह सारी जो टीकर्स और टैंक के उपर जो पेंट है उसको मैं डबल कोट करूँ है क्योंके मेरे पास यह अच्छी खासी कौनेटी में बादी रहा है बाइद वे मैंने अपनी गाड़ी की भी सरे में कोटिंग किसी प्रॉड़क्स से की हुई है इधर या इधर मैं आपको उसका लिंक लगा देता हूँ गाड़ी पर किस तरह से करनी है वो भी देख लीजिएगा फुदी घर पर कर सकते हैं अजा टैंकी का पीस पूरा कर दिया है मैंने इसको बैसिकली हमने करना भी जो है ना बीज बाई पीस होता है अगर गाड़ी है तो आप पहले बोनट करें इसको पूरा करें फिर इसको फिनिश करें और देन आप जो है दूसरा पीस में एक पीस हो गया अब मैं जाओंगा जो इसके साइड कवर्स हैं, साइड कवर्स को हम करेंगे ताकि साइड कवर्स पर भी जहां पेंट है उसकी भी पूप तैंकी हो गई है और अब मठगाड पर लगें तो बहुत ही कम लगने वाला तैंकी से जिए होता है एक बात और जो मैं बताना चाहूं एजो प्रोड़क्ट एन्हा ये बहुत रजट ये बहुत एक्सपेंसिफ प्रोड़क्ट नहीं है और इसकी लाइफ अपकर चुका हूं आप प्रूवन कि लाइफ प्रोड़क्स को च्छे सी की लाइफ राफ essential कि नहीं की और अगर आपको लाइफ चाहिए लॉंग लास्टिंग चाहिए तो फिर आप दूसरा प्रोड़क लें जो के शे से साथ हदार के बीच में होता है तो वह डेड़ दो साल इसली निकाल से प्रोड़क कि इतना सार है गाड़ी का प्रोड़क्ट है शेरियार भाई को करके दे आवे चाहिए तो कर देता है इतना बचा इतना बचा के हम करें क्या है तो कि आयो तर दुझ गया वो हमारा प्रोड़क आप लेकाइन अब भी यसको हमने फिनिश करनेंस गया एं इसको आना हमने रब आ दनने क्श Argentina चींवा अज़ाइव यहे यॉग रब ठाड़क ताकि भी तो अप्रेक यह करिए कि आपके पास अच्छा माइक्रो फाइबर शॉख ताकि आपकी जो फिनिशिंग वह उक्के वाली आजाए आ अलो हमने तो अपना फाइनल हाथ लगा के बाइक तयार कर दी है अब मालिक का काम है कि मालिक भी रगडाई करे और पैसे हलाल करे अपने और बाइक जब चमके तो क्रेडिट हमें भी मिले और उनको भी मिले यह देखे आप अच्छा जी शेरियार भाई रिव्यूज ऑन दे सेरमिक कोटिंग क्या रिव्यूज आपको फर्स्ट इंपक्ट आप आपको देख के क्या लग रहा है कि यह कोई फर्क है भी के नहीं यार बिल्कुल है ठीक ठाक यह शाइन कर रहा है और मज़ा आगया ऐसा हो गया कि मैंने भी हाथ रखा तो वह इलू करके नीचे आए जा रहा है और और मैं यह देख रहा हूं कि यह जो सूरज की बहुत कम रोशनी है ना इस पर पढ़कर रिफ्लेक्ट हो रही है और इस इ होके जी बाइक आपके सामने है और मेरे खाल से हार्ली एक घंटे के अंदर सारा प्रोसेस हो चुका है और बाइक माशालला से निकल के आई है अब देखना यह है कि कितने हरसे तक इसका यह रहता है जो मेरा एक्सपीरियंस इस प्रॉड़क के साथ रहा है वह तकरीबान च दिखा दिया कि क्या इंपक्त आया और कुछ आपने ग्लॉसी शॉट्स के देख लिए होंगे और फोड़े से एंड में भी मैं डाल देता हूं तो देखिए का हमारी सारी ओटो मोटिव मेंटिनेंस से रिलेटिड वीडियो को थैंक यू वेरी मच अलाफिस